Hello friends, recipes made easy by Sadhana और sadhana zoman's recipes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बैंगन की सूखी सब्जी एक अलग तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं बैंगन की सब्जी बनाना। आप इसे टिफ़िन के लिए भी दे सकते हैं या साइड डिश के तौर पर भी बना सकते हैं और बहुत कम वक्त में बन जाती है ये सब्जी। बैंगन की सुखी सब्जी बनाने के लिए आवश्यक सामग्री, यहाँ पे मैंने 7 हरे बैंगन लिए हैं, आप कौन से भी बैंगन ले सकते हैं। एक प्याज बारीक कटा हुआ, 5 बड़े चम्मच कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल, आधा इंच अदरक, 7-8 लहसुन की कलियां, तीनों को साथ में ग्राइंड करके लिया है। 4 चम्मच रोस्टेड मूंगफली के दाने का कूट, 4 हरी मिर्च क्रश करके लिए, आप चाहे तो कट करके ले सकते हैं। हींग, कड़ी पत्ता, स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच राई, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला और तेल। तो पहले हम बैंगन को कट कर लेते हैं। बैंगन के 4 भाग बनाएंगे इस तरह से। सभी बैंगन कट कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से सभी बैंगन को कट कर लिया है। तेल गर्म हो चुका है, अब उसमें राई डालेंगे। राई फ्राई होने के बाद जीरा डालेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज, कड़ी पत्ता डालेंगे। प्याज का कलर चेंज होने तक उसे भून लेंगे। प्याज का कलर चेंज हो चुका है, अब उसमें क्रश की हुई हरी मिर्च डालेंगे।
हरी मिर्च को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे हम लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसीलिए हरी मिर्च थोड़ी ज़्यादा ली है। अब उसमें ग्राइंड किया हुआ सूखा नारियल, अदरक और लहसुन डालेंगे। 2 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे लहसुन की कच्ची स्मेल जाने के लिए। अब उसमें हींग डालेंगे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और नमक। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी को अच्छे से भून लिया। अब हम डालेंगे कटा हुआ बैंगन। मिक्स कर लेते। बैंगन को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब उसमें पानी ऐड करेंगे। बैंगन की सुखी सब्जी बना रहे हैं तो पानी थोड़ा कम डालेंगे। आधा गिलास पानी डाला है यहाँ पे। सब्जी को उबाल आया है। अब ढककर 8 मिनट तक हम पकाएंगे धीमे आंच पे। 8 मिनट हो चुके हैं। ये सब्जी बहुत ही जल्दी पक जाती है। रोस्टेड मूंगफली के दाने का कूट डालते हैं और 2 मिनट तक उसे ऐसे ही पकने देते हैं बिना ढके। हो गई हमारी गर्मा गर्म सूखी बैंगन की सब्जी परोसने के लिए तैयार। बारीक कटा हुआ हरा धनिया सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इसे जरूर ट्राई कीजिए। आप इसे टिफ़िन के लिए या साइड डिश के तौर पर भी दे सकते हैं।
आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। आप इसे रोटी, चपाती या चावल के साथ खा सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।